Hey, welcome back to the channel one. I hope you guys are doing absolutely fine. मेरी जिंदगी का पहला QNA वीडियो। आपको ये जानकर एकदम हैरानी होगी कि पिछले चार सालों में हम लोगों ने एक भी QNA वीडियो नहीं बनाया। एंड इसका रीजन सिर्फ यही है कि हम लोगों ने पहले ही डिसाइड किया था कि हम लोग वन मिलियन होने के बाद ही QNA वीडियो बनाएंगे। अब आप लोग ये सुनकर ये चीज जरूर बोलोगे, ए binzaid भाई नूब है क्या साले आलसी, चार महीने पहले हमारे एक मिलियन हुए थे और तुमको साला अब याद आया क्या QNA वीडियो बनाना है। और मैं बोलूंगा
I am sorry, Babu.
तो आज से चार महीने पहले मैंने QNA के रिलेटेड एक कम्युनिटी पोस्ट डाला और ऑनेस्टली बोलूं तो मुझे लगा था दो तीन हजार क्वेश्चंस आएंगे, उनमें से तीस चालीस क्वेश्चंस उठाकर आराम से QNA वीडियो बनाएंगे। लेकिन आप लोगों का प्यार इतना ज्यादा, उस पे सत्रह हजार क्वेश्चंस आ गए और मैं इतने सारे क्वेश्चंस देख के एकदम डर गया क्योंकि सत्रह हजार क्वेश्चंस में से सोच समझ के तीस चालीस क्वेश्चन उठाना बहुत बड़ी बात होती है। तो मैंने डिसाइड किया हम लोग आराम से दो महीने बाद QNA वीडियो डालेंगे। दो महीने हुए तो मैंने वीडियो में फिर से एक बार पूछा अगर कुछ क्वेश्चंस रह गए तो आप पूछ सकते हो। साला मुझे लगा था इस बार थोड़े कम क्वेश्चंस आएंगे, लेकिन उसमें भी बारह हजार क्वेश्चंस आ गए। मतलब कुल मिलाकर आज के थर्टी क्वेश्चंस twenty eight thousand comments में से निकाले गए। और इसीलिए आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही ज्यादा मजेदार, क्योंकि आज मैं आपको अपनी लाइफ के बारे में सब कुछ बताऊंगा, जैसे कि मेरी यूट्यूब की इनकम कितनी है, मेरी गर्लफ्रेंड का फेस रिवील, मेरी एज कितनी है, मैंने पढ़ाई किस क्लास तक की है और मेरा रियल नेम क्या है। तो वीडियो को एंड तक देखना और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा प्लीज भाई लोग आज कर देना।
The dust and clear my throat.
इस QNA का सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला सवाल, binzaid भाई आपका दिल कितना बड़ा है? मैं तो बड़े गर्व से बोलूंगा बहुत बड़ा है। और मैं जानता हूं जिन 500 बंदों ने पूछा है ना, उनका खुद का दिल तो बहुत छोटा होगा।
आ, प्यारी समझ गई।
बेशर्मो, शर्म करो शर्म।
अब जो क्वेश्चन है वो इस QNA वीडियो का सबसे ज्यादा फनी क्वेश्चन होने वाला है और ये पूछा है अपने एक्शन बोल्ट भाई ने। आप तो शायद इनको जानते ही होंगे, ये भी बहुत पुराने यूट्यूबर है और शायद हम लोगों ने एक साथ यूट्यूब जर्नी शुरू की थी। और इन्होंने पूछा है वो लड़की कौन थी स्टार्टिंग टाइम पे, याद है किसकी बात कर रहा हूँ, फेसबुक पे। मैं जानता हूँ कि आपको एक क्वेश्चन समझ नहीं आया होगा तो मैं आपको समझाता हूँ। मैंने आपको हमारे zero to one million storytime में बोला था जब हमारा यूट्यूब चैनल ग्रो नहीं हो रहा था तो मैंने लड़की बनकर 500 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट किए थे। उन दिनों मेरे सिर्फ 50 सब्सक्राइबर्स थे और ना ही हमारा वॉइस रिवील हुआ था, ना ही फेस रिवील, ना ही मेरे को कोई जानता था। मैंने अपने फेसबुक अकाउंट का नाम और बायो चेंज करके और प्रोफाइल चेंज करके एक क्यूट सी लड़की का लगाया था। और उन दिनों मैं free fire फेसबुक पेज पे सभी यूजर्स को मैसेज करता था कि मैं एक लड़की हूं, मेरा चैनल सब्सक्राइब करो। कसम से इतना अच्छे से मैंने वो प्रोफाइल बनाया था ना कि किसी को कभी शक ही नहीं हुआ। और उन्हीं दिनों मैंने एक्शन बोल्ट को भी मैसेज किया था कि मैं एक लड़की हूं, मेरा चैनल सब्सक्राइब करो। उसने मुझे सब्सक्राइब तो किया ही और उल्टा वो मेरी प्रोफाइल देख के मुझ पे लट्टू हो गया और भाई मुझ पे लाइन मारने लग गए। और भाई को आज तक यही पता है कि वो मेरी कोई फ्रेंड थी जो मेरा यूट्यूब चैनल ग्रो करने में हेल्प कर रही थी। तो एक्शन बोल्ट भाई आपको ये जानकर थोड़ा बुरा लगेगा, लेकिन वो लड़की कोई मेरी फ्रेंड नहीं, वो मैं ही था।
I am sorry Babu.
अब बात करते हैं सबसे ज़्यादा डिमांडिंग सवाल की, जो कि सब यूट्यूबर्स को सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि आपकी यूट्यूब अर्निंग कितनी है। मैं आपको सच बोलूँगा, मेरे यूट्यूब एडसेंस से उतनी ज़्यादा अर्निंग नहीं होती है क्योंकि मैं ज़्यादा वीडियोस नहीं बनाता हूँ। और इसीलिए मेरी ज़्यादातर वीडियो स्पॉन्सर्ड होती है, जिससे मेरे को अच्छी खासी अर्निंग आती है। अगर आप इसको टोटल में सुनना चाहोगे तो मेरी एक महीने की लगभग इतनी अर्निंग होती है कि मैं आराम से थर्टीन प्रो मैक्स खरीद सकता हूँ। अब चलते हैं सबसे इंपॉर्टेंट सवालों की तरफ़। सबसे पहला सवाल, मेरा नाम क्या है? तो मेरा पूरा नेम है जैद बिन ज़फ़र। मेरी एज है 20 से 25 साल तक और जो एग्जैक्ट मेरी एज बताएगा ना, उसको मिलेंगे 500 डायमंड। बात करें मेरी क्वालिफिकेशंस की तो इसी साल मेरी एमबीए डिग्री कंप्लीट हो गई। लास्ट में इन भाई ने पूछा है कि पेरेंट्स रिएक्शन ऑन वन मिलियन। देखो भाई, पापास का रिएक्शन तो एकदम नॉर्मल होता है, लेकिन जब मैंने अपनी माँ को बोला वो बहुत इमोशनल हो गई और उन्होंने मुझे ये तक बोला कि अब दस लाख लोग तुम्हारे साथ जुड़ चुके हैं, उन सब लोगों की हमेशा इज़्ज़त करना। मेरी माँ को ये तक लगता है कि गेम खेलने वाले बच्चे बहुत शरीफ होते हैं, लेकिन मैं उनको क्या बोलूँ, ये साले ऐसे सवाल भी पूछते हैं।
बेशर्मो शर्म करो शर्म।
पहले सवाल की बात करें तो नाम के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। दूसरे की बात करें तो सीजन टू ग्लोबल में मैं टॉप थ्री गया था, टॉप वन नहीं। और उस टाइम रैंक पुश करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था क्योंकि बुया करने पे भी सिर्फ़ दो प्लस होता था और इसीलिए हम लोग को पूरा रात दिन खेलना पड़ता था। क्या मम्मी पापा गुस्सा होते थे जब आप free fire खेलते थे? पहले तो मुझे बहुत ज़्यादा डांट पड़ती थी, लेकिन अब कोई कुछ नहीं बोलता। आज तक कितना टॉप अप किया, बराबर फिगर तो मेरे को याद नहीं है, लेकिन अंदाजे से बोलूं तो दो तीन लाख तो किया ही होगा। लेकिन पिछले पांच छह महीने से मैंने टॉप अप करना बिल्कुल छोड़ दिया है। आपने किसी को बोला था भाई मुझे कुछ गिफ्ट कर दो? भाई लाइफ में मैंने एक ही हरामी दोस्त को बोला था मुझे एक बैकपैक का स्किन गिफ्ट कर दो, और उस साले ने भी लेग पॉकेट सेंड करके मेरे को चूना लगा दिया। अभी चलते हैं थोड़े गेम से रिलेटेड क्वेश्चंस की तरफ़। मेरी फेवरेट डिश है चिकन शावरमा, मेरा फेवरेट गन है एम टेन फोर्टीन और मेरा फेवरेट स्किन है ईवो एम पी फोर्टी। मेरा फेवरेट बंडल है sakura bundle, favourite map purgatory है, लेकिन मेरी जो सबसे फेवरेट जगह है वो बरमूडा मैप का पीक है। फेवरेट कैरेक्टर स्काइलर और फेवरेट पेट पोरिंग। टट्टी का स्वाद कैसा होता है भाई तुम खुद टेस्ट करना और मेरे को भी बताना। डायरेक्टली चलते हैं सेकंड सवाल पे, मैं कहाँ रहता हूँ? तो मैं रहता हूँ श्रीनगर में, जो कि है जम्मू एंड कश्मीर में। पहले से ही आप क्या बनना चाहते थे? तो मैं जब छोटा था मेरा एक कजन था जिसने एमबीए किया था, वो मेरे को बहुत कूल लगता था। तो मैंने भी बचपन में ही डिसाइड किया था कि मेरे को भी एमबीए करके कूल लगना है। सुनने में फनी लगता है लेकिन ये सच है। डायरेक्टली फिफ्थ क्वेश्चन की बात करते हैं, पहली इनकम के बाद पेरेंट्स का क्या रिएक्शन था? तो मेरी जब पहली इनकम आई थी वो थी लगभग बारह हजार रुपए, और उस टाइम तक मेरे पेरेंट्स को मेरे यूट्यूब चैनल के बारे में ज्यादा पता नहीं था। तो मैंने जब उनको बोला मेरी फर्स्ट इनकम आई है, तो वो लोग मेरे को शक की निगाहों से देखने लग गए। उनको लगा था पता नहीं साला कहां से जुगाड़ करके लाया। बहुत समझाने के बावजूद भी उनको भरोसा ही नहीं हो रहा था कि हमारा नालायक बेटा भी कुछ कमा सकता है। YouTube is your part time और फुल टाइम। सच बोलूं तो इसका आंसर मेरे को भी नहीं पता। दूसरा क्वेश्चन है वाई यू चूज यूट्यूब. इसका आंसर एकदम सिंपल है, मैं शुरू में अच्छा खेलता था और मैं चाहता था लोगों को पता चले कि मैं अच्छा खेलता हूँ। तीसरा क्वेश्चन है what is your story for starting a YouTube channel इसका भी आंसर एकदम सिंपल है, मैंने शुरू में एक हिडन प्लेस का वीडियो डाला था और वो लोगों को पसंद आया और मैं वहां से यूट्यूबर बन गया। Who is your inspiration to start YouTube मैं सच बोलूं तो ना ही मेरा कोई इंस्पिरेशन रहा है यूट्यूब चैनल स्टार्ट करने के लिए, ना ही free fire खेलने के लिए, क्योंकि ये सब मैंने तब शुरू किया था जब free fire के एक दो यूट्यूबर्स ही थे और मैं उनको जानता भी नहीं था। कौन सी कंपनी की चड्डी पहनते हो? जरा देखने दो भाई। लिवाइस है और कलर है व्हाइट।
बेशर्मो शर्म करो शर्म।
दूसरा डियर है, अपने मुंह पे सॉस की पूरी बॉटल डालो मम्मी पापा के सामने। अबे साले, उसके बाद सीधा वो लोग मेरे को मेंटल हॉस्पिटल ले जाएंगे। आपकी वॉइस मस्त है, एडिट और नेचुरल। भाई छह सौ रुपए की माइक पे क्या ही तो सॉफ्टवेयर यूज करूंगा। अगर नेचुरल है तो मधुर आवाज का राज क्या है? राज बस इतना है कि बार बार बाथरूम जाना बंद करो। और अब चलते हैं गर्लफ्रेंड वाले सवालों पे। आपके आज तक के सफर में कितनी गर्लफ्रेंड्स थी? सच बात बोलूं तो टेंथ क्लास से पहले मेरी बहुत गर्लफ्रेंड्स थी, लेकिन फिर टेंथ क्लास के बाद एक ही थी जिसके साथ भी ब्रेकअप हो गया। Both boyfriend girlfriend face reveal, अपनी गर्लफ्रेंड का फेस रिवील करो। देखो भाई, मेरा फेस रिवील आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाएगा, आप चाहे तो चेकआउट कर सकते हो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लेकिन गर्लफ्रेंड का फेस रिवील मैं नहीं कर सकता क्योंकि अब वो मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, और अगर मैंने फेस रिवील कर दिया तो हो सकता है उसके घर पे प्रॉब्लम हो। तो प्लीज भाई लोग इस चीज के लिए कभी जिद मत करना। Any plan for new girlfriend? नहीं, कोई भी प्लान्स नहीं है। अब मैं बस अपने करियर पे फोकस करना चाहता हूँ। फैमिली में कितने लोग हैं? मेरी माँ, मेरे पापा, मेरे भाई, मेरे दादू, मैं और फ्लोकी, मतलब कुल मिलाकर छह और बारह लाख पचास हजार। आप सब भी तो होना मेरी फैमिली। और भी किसी ने पूछा था कि आपके मम्मी पापा क्या करते हैं, तो मेरे पापा जॉब करते और मेरी माँ हाउस वाइफ है। आप कभी मम्मी पापा के सामने गाली देते हुए पकड़े गए? बचपन में तो बहुत बार और बहुत पिटाई होती थी उस बात पे। When did you got freedom to play Free Fire without any disturbance? जो भी लोग अपने घर वालों के साथ रहते हो ना, अगर आपको लगता है कि आप एक बड़े यूट्यूबर बनोगे, उसके बाद आपके घर वाले आपको आराम से 24 घंटा free fire खेलने देंगे, तो आप उल्लू के पट्टे हो, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होता है। एक यूट्यूबर हो या नॉर्मल प्लेयर, हमेशा गेम को लिमिट में ही खेलना चाहिए, वरना फ्लाइंग चप्पल कभी भी आ सकती है। आप इतने हैंडसम कैसे हो? एक क्रीम आती है, उसका नाम क्या है मुझे याद नहीं आ रहा है, लेकिन फिलहाल के लिए तुम बार बार वॉशरूम जाना बंद करो। Best incident in your college, love you bro. Third year की बात है, हम लोग का एक फ्रेंड कॉलेज वॉशरूम में था और हम लोगों ने वॉशरूम का दरवाजा ही बंद किया और हम वहां से भाग गए। और दूसरे दिन जब हम कॉलेज गए, हमें ये चीज पता चला कि हम लोग छह दिन के लिए सस्पेंड हो गए, क्योंकि साला उस वॉशरूम में हमारे फ्रेंड के अलावा दो टीचर्स भी थे। सच में हम लोगों ने कॉलेज के पांच सालों में इतने कांड किए हैं ना, सुनाते सुनाते रात हो जाएगी। Reaction on one million after four years. एक मिलियन मेरे चार सालों का ड्रीम रहा है और जिस दिन एक मिलियन हुआ था ना, मैंने बहुत ज्यादा रोया था, क्योंकि चार साल मैंने उस चीज का वेट किया था। दूसरा क्वेश्चन है सकुरा और हिप हॉप। सकुरा। अब सीधा फोर्थ पे चलते, when you will start vlog? सच में बहुत जल्द। भाई आपकी दुल्हन भी गेमर होनी चाहिए, प्लीज बताओ। पहले तो ये दुल्हन वर्ड सुनकर मेरे को बहुत हंसी आई, लेकिन हाँ हंड्रेड परसेंट मेरी बीवी गेमर होनी चाहिए, वरना साला रोज मेरे को फालतू का चिक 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 सुनना पड़े। शादी के बाद कितने बच्चे होंगे वो तो डिपेंड करता है कि उस टाइम लॉकडाउन होगा कि नहीं।
अब चलते हैं थोड़े रैपिड फायर क्वेश्चंस पे। एके और स्कार, एके पिज्जा और बर्गर, पिज्जा इंडिया और अब्रॉड इंडिया, गर्लफ्रेंड और गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड। इतने सारे क्वेश्चंस का आंसर देने के बाद मैं एकदम थक चुका हूं और मेरा रोजा भी है, तो अब लास्ट तीन क्वेश्चंस लेते हैं जो पूछे तीन free fire यूट्यूबर्स ने और वो तीनों मेरे छोटे भाई जैसे। सबसे पहला क्वेश्चन है डाउनटेक गेमर का और आप इसको कंप्लेंट भी समझ सकते हो और इनका कहना है कि आज तक जितना ट्रीट खाया मेरे पैसों से और कोई भी काम करने से पहले पिज्जा मांगते हो, सबके बारे में बताओ ताकि ऑडियंस को भी पता चले तुम कितने अच्छे हो। गाइस डाउनटेक गेमर को पांच लाख का पीसी मैंने बिल्ड करा के दिया, पैसे तो उसी के थे लेकिन सारी बिल्ड की मेहनत मैंने की। उसके बाद मैंने बस इतना बोला कि दो पिज्जा घर आ जाने चाहिए, लेकिन साला पिज्जा तो दूर की बात है, साले ने पानी तक नहीं पिलाया। और फिर कल ही इसका पीसी इसके घर पहुंच गया और अब ये बोल रहा है मेरा पूरा सेटअप करके दो और स्ट्रीमिंग की सारी सेटिंग्स करके दो। तो मैंने बोल दिया पांच पिज्जा घर आएंगे तो काम होगा वरना बाढ़ में जाओ। क्या आपको लगता है कि मैंने कुछ गलत बोला? कमेंट्स में जरूर बोलना। अब करते हैं सेकंड क्वेश्चन की बात जो पूछा है स्वयं ने। साला मतलब ही देखो कितना है भाई, शादी कब करोगे, जल्दी करो, रहा नहीं जाता, इसी बहाने कश्मीर घूमने का मौका मिल जाएगा। साला इसको मेरी शादी की नहीं पड़ी है, ये बस कश्मीर आना चाहता है घूमने, वो भी फ्री में, क्योंकि साले को फ्री का माल बहुत पसंद है। ये स्वयं शादी करूंगा ना सड़क के कुत्तों तक को बुलाऊंगा लेकिन तेरे को नहीं बुलाऊंगा। अब इस QNA के सबसे लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो पूछा है एएस गेमिंग ने। तो भाई ने पूछा है what is your biggest fear. बचपन से ही मैं एग्जाम में फेल होने से बहुत डरता था, लेकिन फिर जब मैं कॉलेज में एक सब्जेक्ट में फेल हुआ तो वो डर भी निकल गया। उसके बाद जब मैं यूट्यूब पे आया तो मैं चैनल डाउन होने से बहुत डरता था, लेकिन वो भी दो तीन बार हो चुका है तो वो डर भी निकल गया। न मैं पानी से डरता हूँ क्योंकि मेरे को तैरना भी आता है, न मैं अंधेरे से डरता हूँ क्योंकि मैं सेकंड फ्लोर पे रहता हूँ और यहाँ मैं अकेले ही सोता हूँ, न मैं ऊंचाई से डरता हूँ क्योंकि मेरे को हाइट पे बैठना बहुत पसंद है। अब गिन चुन कर एक ही बात है जिससे मेरे को डर लगता है, वो हो गया किसी का दिल तोड़ना। मैं अपनी लाइफ में कुछ भी कर सकता हूँ लेकिन मैं किसी का दिल नहीं तोड़ सकता। इसीलिए मैंने जब अभी स्वयं के बारे में बोला ना कि मैं कुत्तों को बुलाऊंगा लेकिन उसको नहीं बुलाऊंगा, मैंने पहले उसको कॉल किया और पूछा स्वयं मैं ऐसा बोल सकता हूँ क्या, तेरे को बुरा तो नहीं लगेगा? और जब उसने बोला मेरे को बुरा नहीं लगेगा, तभी जाके मैंने वो वीडियो में बोला। और इसी सवाल के साथ हमारा QNA वीडियो खत्म होता है। लेकिन अगर कुछ क्वेश्चंस रह गए होंगे तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं पूरा ट्राई करूंगा सबको रिप्लाई करने का। तो यही था इस QNA वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा प्लीज लाइक कर देना इस वीडियो पे एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, I love you all.